हलो फ्रेंट्स आज मैं आपके लिए आलो फुजय नम्किन की रेस्पी लेकर आई हूँ आलो फुजय नम्किन करीब हर किसी को पसंद आता है वसे तो यह मार्केट में एजली मिल जाता है और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा तो चली रेस्पी को सुरू करते हैं तो फ्रेंट्स आलो फुजय नम्किन बनाने के लिए मैंने यहां पर चार छोटी से उगला हूँ लिया है और इसे मैंने उबाल कर ठंडा कर लिया है अब इसको ग्रेट करेंगे तो इसे हमें बिल्कुल बारिक वले ग्रेटर से ग्रेट करना है मोटे वाला है मेडियम नहीं नहीं ताकि इसमें एक भी मोटे टूक्रे ना रहे वेट में देखा चाहे तो डेर सब गराम के लगव में आलू है और उपाल पहले आलू को अच्छे से ठंडा कर लेना है इसकी पादी यूच करना है नमकीन बनाने के लिए तो अब देख सकते हैं मैं दिखाती हूँ आपको यह देखिए कितना बारिक सा मैं इसको कर लिया इकू दौन लें बाकि दोने और टी-पादी के वह इसमे में मसाली म स्क्राइब तो मैंBehet को अजली काप आप दर इसमें इसमे Umm один आचक कर देंगे धनिया काप आधा- आधा चुटी चमच चार्क मसाला नमक डालेंगे स्वाद अनुसर मैंने आधा चुटी चमच नमक भी लिया है और दो तीन पिंच हिंग डाल देंगे इससे बहुत ही अचा फिलेवर अगर नमकीर में तो जोरू डालिएगा और अब मैं इसे डाल रही हूं आधा निम्बू निम्बू डालने से बिल्कुल चरपटा टेश्ट आता है या फिर आप सहे तो सैट्रिक एचिट मिला सकते हैं वैसे निम्बू हर घर में इजली अभी लेवल होता है तो आप निम्बू यूज कर सकते हैं तो आप यहां पर एक चमच निम्बू का जूस इसमें एड़ कर आप यहां पर कोई भी कूकिंग इस्तिमाल कर सकते हैं लेकिन यहीं पॉसिबल हो तो सर्षो का तेल इस्तिमाल करें इसे बहुत ही एचा टेस्ट आता है तो मैंने यहां पर 2-3 चमच की लगवव में सर्षो का तेल एड़ कर दिया है अब सर्षो को तेल को भी आलू के साथ अच्छे से मिक्स कर दें और आप बारी आती है बेशन मिलाने की तो मैंने आप दो तीह एक का बेशन लिया है बेशन आपको इसमें इतना लेना है जिसे कि आलू में एक अच्छा सा बाइंडिंग आजे तो थोड़ा-थोड़ा करें इसमें एड करते जाए और इसको अच् फिर सब्सक्राइब देखिए दो तीहाई कंप ने जो बेशन लिया थो यूज हो गया फिर से मैं इतना वे शंवी आपकर दिया और इसको भी तो मैं ने करीब एक कप के लाग होगों वेशनिसमें इसमें इस्तिमाल कर लिया ने के 1500 गरम के लागों मैं आप देख सागते है तो यहां पर आपको अभी दियान रखना है कि बेशन का मिक्सर होगा और बहुत चाहता है तो आलो बूजिया नमकीन बनाने के लिए मैंने अपर मसीन के इस्तेमाल किया तो जो पतली वाली जाली आती है तो मसीन में शेट कर देंगे आप मूटी जाली अलेष्ट करें के ठीजाएं यह को पतली पतली जाली आसे खटंदों कर दियां होगा और कि सबसे पहले मूटा जाली जाली शेटकर रहे हूं इसको इससे इककर स्टाइक। हम दुटा से और फिर्स स्टें कर दोगर। ₂ ना चिबकिक की और अपने हाथों इसके बाद हम थोड़ा स numerator मीक्सर वोजाएं जाएंगे। में डाल देगे, बने लेक्राइख के ने कसले भाद ऑपर थे । बना लिटेजिए इसको इससे में डाल आफेज में में दिखातीों को िहँते हैं और इसके बाद उपर के जो पार्ट है उसको इस तरह से चेट कर दीजिए इस तरह की मैसीन आपको किसी सुपर होस्टोर में इस दिली में जायागा नाम में लोते से आप आप पर चेश करने के लिंक मैंने निच अद्री सिप्सम बोक्स में दिया है फिर आपको फर्स्ट कमे देखें बढ़ें और जितना अलुभुजी अनम्कीन एक बार में कडाही में आज चाह उतना हमें इसमें डाल देगें और से में मीडियम फिल्म पर अच्छे से क्रिस्पी होने तक प्राइ कर लेना है इसे प्लटने में जल्दी वाज़ि नहीं करना है इसको एम टेश करके करीब दो मिनट तक मैंने इसको दूसरे साइट से फ्राइ कर लिया है और अब देख सकते हैं कितना बढ़ी अकल रहा है बिल्कुल तो नगरे रंका हो गया है तो हम इससे बहार निकाल लेगी तीस्व आप किसी टीस्यू पेपर कुपर निकाली ताकि जो इसमें एक्स्ट्रा कियार है आपको देख कर लग रहा होगा इतना इजलिय तूट रहे है इसे आप महीनों तक श्टोर करेंगे बिल्कुल भी खरापनी होगा यह देखिए इतना ज्यादा क्रिस्पी बन कर तेयार हुए बहुत ही ज्यादा टेस्टी है और इसे मैंने मोटी वाली जाले से बना इसे नमकी ने बहुत ही सवाद आता है यह उप्सेनल है आप चाहिए तो सीट कर सकते हैं तो फ्रेंट्स बहुत ही ज्यादा टेस्टी बिल्कुल मार्केट जैसे आलो भुजिया नमकीन बन करते हैं आप इस रेस्पी को जुरूर ट्राय करें और इसे ट्राय करने बाद मु मु कर दो